चुलिए वेरी वेरी गुड इवनिंग स्टार्ट करें आज फर्स ट्रीके से लास्ट ख्लास में हमने देखा था क्या इंडेक्स है क्या नहीं है यह सारी चीजे जिसमें से हम फर्स चेप्टर पहले में वह चेप्टर कराना चाहता हूं आपको जो पहले थोड़ा सा आता है ठीक है ना और एक्जाम में भी पूछा जाएगा लगभग लगभग कौन सा चेप्टर करें पहले फाइनल अकाउंट करें पहले या फिर डप्रिशेशन बताओं पहले करा हुआ है है ना डप्रिशेशन भी करा हुआ है तो पहले फाइनल अकाउंट कर लेते हैं तो क्योंकि वह करा हुआ है जल्दी करना है खतम उसको और यह 15 मार्क्स का पूछा जाएगा 15 नी 20 का यह तो अब देखो बीकॉम के अंदर आपको पता होना चाहिए कि एक क का 20 से 18 नंबर का वेटेज रहता है और सर यह रहेगा हमारा कितने नंबर का मैक्समुम मार्क्स 20 का और फाइनल अकाउंट मैं बात करूं तो इंक्लूडिंग GSTS में ठीक है मैं इसको थोड़ा सा स्पीड में लेके चलूँगा क्योंकि आपके पास स्रिफ और स्रिफ तीन महिने है और चेप्टर मैंने लास्ट क्लास में बताया था 12 तेरा चेप्टर के आसपास जो भी आट-दस चेप्टर बन रहे थे वह चेप्टर है और तीन महिने हैं और आपका समिस्टर बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा आगे समिस्टर टू के लिए समिस्टर टू थी फूर अगर आप 12 पता है क्यों पढ़ाई करते हो आप सबसे पहले पढ़ते हो फर्स से लेके 10 तक है न हमें उस टाइम पर कोई यह नहीं बताता क्यूंकि बताना भी नहीं चाहिए ताक फिर बच्चा पढ़ेगा कैसे 10 तक आप सिर्फ बेसिक नॉलेज लेते हो मतलब कोई हर बच्चा आपके जैसा है कोई special नहीं है आपके साथ में friend भी वही पढ़ रहा है और कोई भी वही पढ़ रहा है सभी एक जैसा पढ़ रहे है लेकिन जैसे ही आप क्या करते हो 11 में आते हो तो आप special skill की तरफ बढ़ जाते हो commerce, art, science है ना और commerce, art, science के अंदर आ आपको आगे further करना है आपने 11 बार भी पढ़ा और इसके अंदर majorly focus होता है हमारा कुछ new सीखना और plus दूसरे हमारे marks focus होते हैं इसको भी करके हमें कोई फाइदा मिलता नहीं है वैसे आपने देख लिया 12th pass कर लिया तो SS कोई आपको नौकरी बगर मिलेगे नहीं इसके बा इस दिन से पढ़ रहे हो तो बहुत सारे बच्चों को मैं यह कहना चाहूंगा कि उनका एक mentality बना होता है कि सर बीकॉम तो हो जाएगा या honors हो या प्रोग्राम है हो जाएगा इसके साथ के साथ क्या लेके चले अगर कोई बच्चा मुझसे कहता है सर 11 बार भी तो मैं करी ल अज़िवी बार महीं कि आउटी तो किए पी त्यारी कर सकते हमें जोना तो उसी तरीके से अगर आपने यकीन मानना मैं आपके डिव का स्लेव को मैं बोलूं अगर आपने बीकॉम मुद्ध करके एक होता है दिखो कई वार करके त्रेंट रहता है अब announcesven चार-पांच कोश्चन में से एक कोश्चन तो आना है तो हम क्या करते हैं उस चार-पांच कोश्चन को याद करके चले जाते हैं सो देट हमारा एक्जाम क्या हो जाए अच्छा चले जाए बस वह सबसे बड़ा biggest mistake होता है क्योंकि हमने क्या करा वो चीज़े नहीं पढ़ी जो चीज़े हमें पढ़नी चाहिए अगर आपने B.com को बहुत इमानदारी से पढ़ा तो आपके आने वाले आगे कोई भी कोर्स हो B.com के बाद जो बच्छे जर्नली करते हैं गप पर किसी में कोचिंग लेनी की जूरत नहीं पर कि बच्छे मैं देखता हूं जो बच्छे सिय्ए करते हैं सबीज ली नोड़लाख रुपे ट्विशन फिश लगती है उनकी तेडर्डलाक एक एक लाख रुपे ट्विशन फीस जाती है और बीकॉम अगर आपने अच्छे से कर लिया ना तो मेरा मानना इंटरमीडियेट से टफ बीकॉम का स्लेबस है जादा स्लेबस है आपको टोटल तीन साल में पता है कितने सब्जक्ट पढ़ने है एक साल में चौदा यानि 12 सब्जक्ट पढ़ने और सीए इंटरमीडियेट में स्रिफ 8 तो बहुत डिटेल से लेबस रहता है तो मैं यह कहूंगा कि आपको स्टार्टिंग से ना एकदम बढ़िया से पढ़के चलना है इसके अंदर ताकि आपको आगे चलके दिक्कत ना हो और जितने उनका पहला ही कंडीशन होता है candidate must be graduate at least 50% अब मानलो आप graduate तो हो गए अगर सेम मानलो आप बार भी पास कर लेते और आप 34 परसेंट से करते हैं और कोई college आपको admission ही नी देता 34 परसेंट हरकोई बोलता भी है हम admission उसी को देंगे जिसके 40 परसेंट हो तो क्या आपके 12th पास करने का कोई फाइदा होगा जवाबे सर कोई फाइदा निये 12th पास करने का तो है न चुकि आपका 12th के बाद की पढ़ाई रुख गई सेम ऐसे आपकी college के बाद का education रुख जाएगा in case आप वहाँ पे रुखते हो तो final अब दुबारा final account का पहले भी जो कर रहा है with GST करेंगे इसके अंदर जो GST के साथ है हमारा ठीक है न तो चलिए final account start करते हैं सबसे पहले final account जो है न क्यों कराए जाता है ताकि आप business की दो चीजे पता कर पाऊ एक आपका profit and loss और दूसरा balance sheet दो चीजों के लिए करते हैं basically एक profit and loss और एक balance sheet अब profit and loss भी दो पार्ट में बढ़ जाते हैं हमारे एक होता है हमारा gross profit एक होता है हमारा net profit ठीक है एक होता है gross profit एक होता है net profit balance sheet के जानने के लिए आपको दो चीजों की knowledge होनी बहुत जरूरी है एक है हमारा asset और एक है हमारा liability अभी जो फिलहाल हमारे इस समिस्टर में balance sheet है वही जो पुरानी balance sheet जो सीखते आए आप T-shape वाली वही है ऐसा कोई special balance sheet नहीं है आपने 12 में balance sheet याद करी थी heading wise वह वाला नहीं है simple balance sheet वह second semester में आएगा वह वाला balance sheet ठीक है तो एक gross profit एक net profit सर सबसे पहले आपको निकालना होता है gross profit नमबर वन और फिर आपको निकालना होता है net profit नमबर टू और फिर फाइनली balance sheet बनता है हमारा ठीक है सर gross profit को निकालने के लिए आपको knowledge होना चाहिए direct expense and indirect expense और सर net profit निकालने के लिए sorry मैंने यहां गरत लेकिए direct income direct income के अंदर मात्र एक ही चीज आता है expense बहुत सार है वो देखेंगे direct income के अंदर सिर्फ आएगा sales और इसके लिए चाहिए क्या indirect expense या फिर indirect income indirect income अब पहले हम इसके बीच में difference जाना बहुत ज़रूरी है direct indirect ठीक है ना तो सब direct और indirect को एक example से समझ लेते है मान लो आप कोई भी एक business start कर लेते हैं अब आपके ने business दो तरीके के होते हैं मैं एक simple से example से समझाता हूं दो तरीकी के business हो सकते हैं आपके और जो बड़ा business man होते हैं उसके दो ही दुकान होते हैं always सर दो दुकान कौन कौन से हैं एक होता है हमारा factory और एक होता है हमारा office कह लो showroom कह लो अब factory में क्या होता है हमारा समान बताओ बनेगा और जो बना के हम क्या करेंगे Thank他 कुछ दो भी कहीन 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 या आपस में connected होता है कई नहीं हो क्योंकि जो भी समान factory में बनाते है वह हम कहां बेज़ देते और फिस में फिर बिखता है country में क्या क्या काम हो सकता है और उसको भी جान लेते हैं अधिक एंदर नसमान जो खरीदा जाता है वो खरीदा जा सकता है कहां कहां से अलग-अलग जग ऐसे अगर मैं factory की बात करूं तो यहां समान खरीदा जा सकता है या तो in India से ठीक है इंडिया से समान खरीदोगे या फिर दूसरा option आपके पास होता है जैसे कि अब तो वैसे government ने काफी जादा जोड दिया है काफी जादा बोला है कि भाई made in India करो लेकिन उससे पहले आपको पता था और in fact अभी भी सारा प्रॉड़क्ट चाइना से आता था और फिर हम क्या करते थे यहां पर बस उसको इसेंबल करते थे असेंबल का मतलब क्या होता है जोड के और बेच देना यही काम करते थे जब सारा प्रोडक्ट हमारा चाइना से आ रहा था तो उस सिचुवेशन में हमें एक खर्चा वीर करना होता है जिसको बोलते हैं इंपोर्ट ड्यूटी सर यह काइंड ओफ क्या है टेक्स है जब हम समान खरीते हैं जब इंडिया के बाहर से समान खरीते हैं तो एक परकार का हमें टेक्स देना होता है जिसको क्या बोलते हैं इंपोर्ट ड्यूटी अगर आप इंडिया के अंदर ही वो समान बनाते हैं तो एक परकार का टेक्स देना होता है जिसको बोला जाता है एक्साइज ड्यूटी ठीक है कई बार वर्ड आएगा ये अगर बाहर से समान लोगे तो आपको देना पड़ेगा इंपोर्ट ड्यूटी और जो इंडिया के अंदर ही समान आप बनाते हो तो वहाँ पे भी एक टेक्स आपके उपर लगा देती है गोर्रमेंट देट इस एक्साइज ड्यूटी लेकिन इंपोर्ट ड्यूटी जो होता है वो बहुत हेवी होता है मान लेते हैं अगर 100 रुपे का समान है तो ऐसा भी पॉसिबल है कि 100 रुपे का टेक्स हो पॉसिबलिटी है लेकिन जो आपका एक्साइज ड्यूटी होते न वो एक परसंटेज है 10 परसंटेज इस परसंटेज का हमारे exam में कोई role नेही है बस एक general knowledge के लिए बता रहो हूँ थेक है तो आपको समान लाना है जब कभी भी समान लाओगे तो आप समान जब लेके आओगे तो आप by road या by ship by air लेके अओगे तो जब कभी भी आप समान लाते हो ना तो यहाँ पर हमें किराय देना होता समान का जैसे यह है ठीक है तो जो transportation है इसको हमें देना पड़ता है किराया किराय को हम बोलते है carriage या इसी किराय को बोलते है freight ठीक है ना इसी को हम cartridge भी बोल देते है इसी को क्या बोल देते हैं कार्टेज और समान को लाने के लिए आपको ये पैसा देना पड़ेगा किसी से भी मंगवाओ आपको तो पैसा देना ही पड़ेगा उस ट्रांस्पोर्ट एजेंसी को और यहां पे आपके फैक्टरी के अंदर जो वर्कर काम करते हैं जनरली इस फै कंप्यूटर वगरे पर ज्यादा काम नहीं होता उनका उनका समान को उठाना इधर रखना मसीन चलाना इस टाइप का काम होते हैं मजदूर जैसे बोलते हैं तो जो इनको तनखुआ दी जाती है ना इस मजदूर को उसको हम बोलते हैं वेजिस और फैक्ट्री के अंदर जन होता है हमारे घर में तो छोटा मीटर लगा हुआ है इसी से चल जाएगा अगर अपने घर वाले मीटर में आप चार-पांच एसी एड़ करोगे ना और बहुत सारी चीज आपने कई बार देखा होगा ज्यादा चीज़े अगर चला दो ना अपने घर में आप जैसे आपने गीजर भी चला दिया और तीन-चार एसी भी कनेक्ट कर दिया तो उस केस में मीटर में आग भी लग सकता है उतना पावर ही कैपिसिटी नहीं है उसके लेकिन फैक्टरी के अंदर तो हैवी हैवी ड्यूटी के चलती है और 24 घंटे चलती है वहाँ पर मसीने तो वहाँ पर बहुत हैवी में यूज होने वाले चीज है तो वहाँ पर जो भी कुछ यूज होता है उसको इलेक्टरी तीना बोलके उस अलेक्टर्शिटी को हम नाम देते हैं पावर कई जगह पे तो यह बिजली से चलता है कई जगह पे ना वहां पे डीजल वगएर भी यूज होता है जन्नेटर से चलाने के लिए अब तो जन्नेटर आ गया ना सोलर वगएर आ गया लेकिन पहले के टाइम पे क्या था जन्नेटर से डीजल को जो है जन्नेटर को जो ह accounting के शाव कि इसके बाद आप जो भी यहां पर समान बनाते हो उसके उपर एक kräpi होता है समान बनाने को जिसको को हम पता है कि बोल देतें manufacturing expense कि मतलब माल को बनाने का एक तरीके से घर्चा हो गया manufacturing यह पावर हो गया थीक है थे हमारा सारा काम यहां पर हो जाएगा अब ठीक कई बार जादा सा जादा फैक्टरी जो होता है नहीं अब पर दूर में और वहां की जमीन जैसे खेत वगर मैं दूर बना लिए आउटसाइड में तो वहां की जमीन generally सस्ती होती है comparatively to आपका residential area में तो factory rent पे नहीं होता अपना ही होता है अगर rent पे हुआ तो इसका जो rent होगा वो होगा factory rent ठीक है ना otherwise rent पे होता नहीं है हाँ go down वगएरा हम rent पे ले लेते हैं क्योंकि go down fix नहीं है कि हमें हमेशा चाहिए जब समान ज़्यादा हो जाता है तो go down के वशक्ता होती है और समान जब कम मातरा में बना होता है तो go down चाहिए नहीं हमें अब ज़्यादा समान और कम समान go down चाहिए तो हम उसको किराये पे ले लेते हैं तो यहाँ पे आपका एक मतलब फैक्टरी का जो भी समान को रखने के लिए जो भी यहाँ गुड्स होते हैं उस गुड्स को समान को रखने के लिए हम क्या करते हैं go down और उसका भी rent हो सकता है ठीक है ना इसको power और एक दो नाम से और भी जानते हैं उसको भी मैं लिख देता हूँ power के बाद heating and lighting भी बोल देते हैं कई बार heating and lighting ठीक है तो यह सारी कहानी कहां कि है सर यह factory के अंदर की कहानी है अब जैसे ही आपका माल बन के तयार होता है आप क्या करते हो उस situation में अपने माल को भेज देते हो कहां भेज देते हो सर office में अब जब office में भेजते हो तब भी आपका यह जो है इसका खर्चा आएगा इसका किराया आएगा इसको भी carriage बोलेगे लेकिन फरक यह है कि यह समान को लाने का है तो लाने के time पे आपका क्या हो रहा है इन तो इसलिए कई बार इसके वर्ड के आगे इन वर्ड लगा दिया जाता है ठीक है ना carriage इन वर्ड cartridge इन वर्ड लगा दिया जाता है अब यहां से समान भेज रहे हो that is out तो कई बार समान के आगे ना जैसे carriage है तो मैं इसको बोल सकता हूं carriage और जनरली ऑफिस के अंदर भी वर्कर काम करेंगे तो यहां ऑफिस के अंदर ना वर्कर जनरली मज़दूरी वाला काम नहीं करते इनको दिया जाता है salary इनको दिया जाता है salary जो आफिस में काम करते हैं उनको क्या देते हम salary क्योंकि वो एक अच्छे level पे काम कर रहे होते हैं अब लेकिन office में भी कुछ होते हैं जो worker का काम करते हैं समाने उठाना रखना उसको भी दिया जाएगा wages लेकिन फरक होगा ये office का होगा और वो factory का होगा और ज्यादा से ज्यादा office जो रखते हो ना आप ऐसे area में रखते हो जहां पे आपको सब देखे जाने यानि अच्छे जगह पे तो वहां पे generally मकान लेना मुस्किल हो जाता है तो rent जो होता है ना अगर मैं सिर्फ बोलू मैं rent payment कर रहा हूँ तो हमेशा याद रखना है आपको किसका rent जा रहा होगा office का जा रहा होगा अगर मैं बोलता हूँ factory क का इस्तमाल कर रहा हूँ तो किसका होगा always office current होगा ठीक है ना ऐसा ही office में मैं बात करूँ तो यहां पे जो light जलेगी ना वह light बहुत है भी नहीं होगा तो यह simple होगा आपका बिजली का बिल यानि electricity बिल electricity bill यह simply आपका होगा electricity bill ठीक है और भी office में बहुत सारे खर्चे होते हैं आपके जैसे कोई भी advertisement करना है office से होगा या फिर कोई भी stationary का खर्चा है office से होगा ठीक है अब यहां पर आपके दो जगए के खर्चे आपके divided है कुछ खर्चे तो आपके ऐसे हैं जो कि जैसे कि मानलो अगर मैं बात करूं तो कुछ कुछ खर्चे आपको ऐसे धिंक रहें कोद दुए!!! कुछ कोठ आपके ऐसे हैं और कुछ का होगा उसको क्या हआपको ध्यान रखना है ना जो खर्चे आपके आप कहा कि इस ऊसको कौन से खर्च आप देंगा है तो sir factory के जितने भी खर्चे हैं वो सारे के सारे अगर direct है तो इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर जो आएगा वो आएंगे factory के खर्चे यानि आपको अगर trading account सीखना है बनाना तो आपको direct expense और indirect expense की knowledge होनी जरूरी है और direct expense कौन से खर्चे होते हैं factory के और अगर हम बात करते हैं indirect expense तो यह कौन से खर्चे होते हैं हमें सा office के और direct income में सरिफ एक मातर चीज़ है वो है sales और कुछ भी नहीं है और office के अंदर क्या है सारे चीज़े जितने भी खर्चे होते हैं income बहुत सारे हो सकते हैं यहाँ पर जैसे की हो सकता है rent receive यह commission receive and etc और भी चीज़े हैं जैसे जैसे आएंगी वो हम देखते जाएंगे ठीक है ना सर इस gross profit को निकालना कैसे जाएगा यानि आप gross profit find करोगे एक net profit तो gross profit जो निकलेगा ना इसके लिए हमें एक account बनाना पड़ेगा उस account से निकालेंगे that is called trading account यानि आपको gross profit निकालने के लिए आपको एक account बनाना पड़ेगा और उस account का नाम क्या है trading और trading account बनाओगे gross profit और उसके लिए क्या चाहिए आपको direct और net profit आपको निकालने के लिए एक आपको चोटी से points पता चला के direct expense क्या है indirect expense क्या है इसको हम आगे धीरे जीए पढ़ेंगे अब आते हैं सर format की बात करते हैं ट्रेडिंग और profit जो देख रहे थे ना तो वो ट्रेडिंग और profit ऑल्दो आपको थोड़ा बहुत तो पहले से बहुत कुछ पता है इसके वारे में फिर भी एक वार मैं format बना लूँ कि जिसने नहीं पढ़ा हो पहले चुकि यह second term का chapter होता है हमारा 11th class में अब दोनों अकाउंट आमने सामने पीच पर ही बनाने ते हैं कि अब आप सबसे पहला अकाउंट है इसको बोलेंगे हम दोनों अकाउंट इखटे बनने हैं इसको हम नाम देंगे सीधा ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं प्रॉफिट और यहां लिखेंगे फॉर्ड़ इयर एंडिंग जो भी साल का एंड का डेट है वह आजाएगा ठीक है ट्रेडिंग अकाउंट के लिए आपको मैक्स टू मैक्स दस लाइने छोड़ना है जैसे कि मैं अपने एक्जाम मैं यहां पर मान लेता हूं मेरे दस लाइन इसमें कंप्रीट हो जाएग जादस जादस इस से उपर नहीं छोड़ना ट्रेडिंग के लिए बस और उसके नीचे का हिस्सा जो यह देख रहे हो यह सारा किसमें काउंट होगा प्रॉफिट एंड लाउस में यहां पर पर्टिकुलर यहां अमाउंट और यह हो गया हमारा बैलेंस शीट नीचे लिखेंगे एज एड और डेट आजएगा ठीक है इस साइड में आएगा लाइबलिटी इस साइड में एससेट्स अमाउट ठीक है अब हम trading account या profit and loss account की हम बात करें तो trading account में क्या क्या आएंगे सारे के सारे direct खर्चे factory वाले मैं simple simple कुछ-कुछ खर्चे यहां पर लिख देता हूँ सबसे पहले आपने लिखना है यहां पर opening stock opening stock यह बाहर आ जाएगा फिर दूसरे नमबर पर आपका आएगा purchase और purchase हमेशा अंदर के साइड लिखना है इसमें से हम minus कर देते हैं क्या minus कर देते हैं purchase return और purchase return का एक और नाम होता है return outward फिर ऐसे लिखना है ठीक है इसके बाद यहां पर और भी खर्चे आ सकते हैं जैसे आ सकता exercise duty जैसे अभी हमने देखा था power और जैसे बोला carriage ठीक है और क्या आ सकता है सर और भी यहां पर खर्चे wages employer की जो salary वग रहते हैं wages यह खर्चा हमने यहां लिख दिया इंकम में तो स्रिफ मातर एक चीज़े रहेंगी by sales और इसको भी अंदर ही लिखेंगे और अगर कोई return हुआ तो यहां से माइनस कर देंगे sales return ठीक है अब इनका total करेंगे हम एक पॉइंट और इधर आता है इसके उपर अभी मैं थोड़ा सा कुशन मार्क लगा देता हूं इधर एक और पॉइंट आता है closing stock कब आता है नहीं आता उसकी बाद में बात करेंगे जब हम adjustment करेंगे ठीक है ना इसको ऐसे रहने देता है अब इधर से या तो यहां profit निकलेगा या तो इधर निकलेगा अगर इधर निकलेगा तो क्या है ग्रॉस profit थोड़ा space मैं इधर कर देता हूं कि खर्चे कम कर देंगा और यह ना लाइन आमने सामने होना अच्छी है ध्यान रखिएगा यह उपर नीचे ना हो यह बैलेंसिंग फिगर आएगा अगर इस साइड बैलेंस निकला तो बाई साइड में तो क्या आएगा ग्रॉस लॉस आएगा सिंपल से कहानी अगर यहां ताप आप एक्जाम में सही कर लेते हो तो आपको पांच नमबर मिल जाएगे देख यह 20 नम्बर का कुशेन आएगा एक ही आपका 5 कुशेन पूरे पिपर में आने यह से उपर कुशन आएगा नहीं तो बीज नमबर का एक ही सवाल आएगा और सिंपल सीधा सवाल आएगा तेक हैं अब जो यह ग्रॉस प्रॉफित आपने निकाला है ना तो इस व्रॉस प्रॉफित को हम इस साइड ले जाएंगे By ँस इस इस अंधंगे ये ख्ון ने ओड siya ठिका है यहां पी ये जो ग्रॉस प्रॉॉफित हो एदर हो गया अब में सारे खर्चे लिखjo देंगे जैसे जैसे सेलरी, रेंट मकान का, ओफिस का रेंट, कमिशन, दिस्काउंट, प्रेड एक्पेंस, और क्या हो सकता है, और हो सकता है, हमारा, इलेक्रिसिटी बिल, पैड़ेट्स, चैनल एक्पेंस, रिस्टार्वाज़, अत्यक्पेंस्ट, रीज़गेंस्ट, इंकम बहुत गिने चुने होते हैं, जैसे की आपका डिसकाउंट रेसीव, जैसे की रेंट रेसीव, जैसे की कमीशन रेसीव, और जैसे कि और भी एक्सेक्टरा इंकम हो सकता है यहां पर जो भी आंसर निकलेगा इसको यहां लिखे देंगे तू नेट प्रॉफिट और जो यह नेट प्रॉफिट निकलेगा हमारा यह आलवेस कहां चला जाएगा हमारा बैलिंस शीट में चला जाता है ठीक है और इधर कुछ बैलेंस निकला तो उसके आगे लिखेंगे बाइन नेट लॉस अब इस लाइबलिटी साइड में सबसे पहले आपने लिखना है क्यापिटल और जो भी आपका नेट प्रॉफिट हुआ है उसके अंदर एड कर दो गए अगर नेट लॉस हुआ है तो इसी में माइनस करते ना और अगर कोई ड्रॉइंग भी यह तो वह भी माइनस हो जाएगा और इनका टोटल इदर आ जाएगा ठीक है और बचेवे जितने भी लाइबलिटी है वह सारा लाइबलिटी इदर आ जाएगा जैसे कि बैंक लोन आउट्सेंडिंग एक्सपेंस बैंक ओवरड्राफ्ट इसके बाद बिल्स पेवल क्रेडिटर यह सारा इदर आ जाएगा और भी चीज़े आ सकती एडवांस इंकम इस साइड में एसिट्स आ जाएगा क्या क्या जाएगा बिल्डिंग फरनीचर स्टॉक मसीनरी टेटर गुडविल हालाकि मैं गुडविल लिख रहा हूं आता नहीं है अपर गुडविल हटा दो इसे कुछ कंडीशन है हम सीखेंगे उसमें पता चलेगा डेटर के बाद बिल्स रिसीवेबल कैश का बैलेंस बैंक का बैलेंस प्रीपेड एक्रूड इंकम कि इसको करने के बाद हमारा ये दोनों और साइड सिंपल सा तो देखेंगे इसको करने के बाद ये दोनों साइड जब मैच हो जाता है तब हम मानते के हमारा कोश्चन क्या हो गया हो तब ही तक हमने क्या-क्या देखा सबसे पहले तो भी है हमें एक profit and loss और balance sheet वही बनाना है जो कि 11 ग्लास में था इसमें कोई ज्यादा major changes ही नहीं अब इसके अंदर gross profit और net profit दो अलग अलग अकाउंट है लेकिन हम इसको एक अकाउंट पर merge करके चलेंगे ठीक है और इधर क्या बना लेंगे हम balance sheet अब इससे related हम question देखेंगे तो एक बार फटा फट से आप पहले एक बार नूट कर लो यहां से नूट करो फिर उसके बाद हम question के उपर चार्चा करेंगे